हेलो गाइस, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel the index trader. दोस्तों Chapter नंबर -2 बुक है हमारी Trading In The Zone. दोस्तों जब भी हम ट्रेडिंग की बात करते हैं तो पहले आपको ये समझना है कि भाई ये है एक हमारा रिस्की बिजनेस। अब रिस्की बिजनेस क्यों है? क्योंकि जो आउटकम आने वाला ट्रेडिंग का वो हमको नहीं पता, गारंटेड कुछ भी नहीं है, प्रॉफिट ही हो ऐसा कोई नहीं लिख के दे सकता, ठीक है। तो इसलिए पहले आपको यहाँ पर एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि दोस्तों यहाँ पर जब भी आप ट्रेडिंग से डील कर रहे हैं तो आप एक रिस्क टेकर हैं, ठीक है। आप नहीं बोल सकते कि मैं 7% मंथली कमा ही लूंगा या एनुअली कमा ही लूंगा। तो ये पहले एक फैक्टर आ जाता है कि भाई आप एक रिस्क टेकर हैं, क्योंकि जो लूजिंग मनी वाला फैक्टर है वो ऑलवेज यहाँ पर क्या रहता है, प्रेजेंट रहता है ट्रेडिंग के बिजनेस में। तो पहले आप एक्सेप्ट कीजिए कि आप यहाँ पर एक रिस्क टेकर हैं दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर जब, अ, आप एक रिस्क टेकर आपने पहले एक्सेप्ट कर लिया कि भाई यहाँ पर, अ, जो भी हम ट्रेड डालेंगे उसका आउटकम फिक्स नहीं है, हमको प्रॉफिट भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, ये कोई यहाँ पर गारंटी से, अ, गारंटेड कोई भी चीज यहाँ पर नहीं है, तो इसलिए हम इसको रिस्की बिजनेस आप यहाँ पर बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पर फिर हम थोड़ा सा, आ, जब भी आप बोलते हैं कि भाई हम रिस्क ले रहे हैं, तो यहाँ पर, आ, आपको पता है कि ट्रेड, ट्रेडिंग में क्या दो टाइप के ट्रेडर होते हैं, जो एक बहुत अच्छे ट्रेडर हैं और दूसरे जो बाकी सारे ट्रेडर हैं। तो उनमें यही एक, आ, समानताएं हैं कि भाई वो दोनों ही रिस्क ले रहे हैं, ठीक है, बट रिस्क लेना ही काफी नहीं है, ठीक है। आप रिस्क को भी एक अच्छे तरीके से एक डिसिप्लिन्ड वे में आपको यहाँ पर लेना पड़ेगा, ठीक है। तो यही इन्होंने थोड़ा सा इसमें एक्सप्लेन किया है कि आप डिसिप्लिन की, अ, डिसिप्लिन रख के आपको रिस्क लेना है, ठीक है। आप मान लो कि क्या करता है ट्रेडर, जो पहला ट्रेडर है, जो अच्छा ट्रेडर है, वो यहाँ पर 10 ट्रेड लेता है और उसमें पूरा अपना रिस्क रिवार्ड अच्छे से रखता है और डिसिप्लिन अच्छे रखता है। बट यहाँ पर दूसरा वाला बंदा क्या करा, धड़ाधड़ धड़ाधड़ धड़ा रिस्क पे रिस्क लिए जा रहा है, ठीक है। मान लो इसने, इसने क्या 20 ट्रेड्स ले ली और इसने 10 ही लिए अच्छे से देख दाख के डिसिप्लिन के साथ, और ये क्या है हर ट्रेड में बढ़िया वन रेशियो फाइव के या वन रेशियो सिक्स के या वन रेशियो थ्री के रिस्क के बाद ट्रेड लिए जा रहा है। तो बा-, दोस्तों आप ही बताओ, रिस्क तो ये भी ले रहा है, रिस्क ये भी ले रहा है, डिसिप्लिन रिवार्ड भी ठीक ठाक रख रहा है, बट फिर भी ये कामयाब नहीं हो पाएगा क्योंकि इसके अंदर डिसिप्लिन की कमी है। तो दोस्तों आपको रिस्क लेना है पर डिसिप्लिन के साथ में लेना है, ठीक है। तो, आ, ये एक, आ, बहुत बड़ी बात ये बोल रहे हैं कि जो आप, आ, आप ऐसा कर रहे हैं कि, कि जो चीज अनअवॉइडेबल है उसको आप अवॉइड करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है ना। तो अगर आप ऐसे करेंगे तो उसके जो इफेक्ट है ना वो बहुत ज्यादा डिजास्टरस इफेक्ट होने वाले हैं, जो करेंगे आपका क्या करेंगे, अकाउंट ब्लोन ऑफ यहाँ पर कर देंगे। दोस्तों एक बहुत बड़ी बात है कि जब जो भी आप लूज, जब भी मार्केट में आप पैसा लूज करते हो, मैंने भी किया है और बहुत लोग करते होंगे, ठीक है, तो इसको सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, जब आप अपने आप को, जब आप रॉन्ग प्रूफ होते हैं, रॉन्ग का मतलब जब आपको इसका, आपके स्टॉप लॉस हिट होते हैं, ठीक है, वो बहुत ज्यादा उस चीज को एक्सेप्ट करना वो बहुत बड़ा एक पेनफुल काम है। भाई आपने ट्रेड ली, लॉस हो गया, फिर आप जब आप उसको एक्सेप्ट करोगे ना तो वो एक बहुत बड़ा एक पेनफुल वाला काम है। ये इतना आसान नहीं होता एक अपनी लॉस को एक्सेप्ट करना। तो गाइस सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि भाई ऐसे जो हमारी जो ट्रेडिंग जो इतनी अनसर्टेनिटी से भरी हुई है, उसमें हम कैसे डिसिप्लिन्ड, फोकस्ड और कॉन्फिडेंट रहें, ऐसा हम क्या करें। तो दोस्तों घूम फिर के बात ये आ जाती है कि भाई सबसे पहले आपको एक्सेप्ट करना सीखना पड़ेगा कि भाई ट्रेडिंग क्या है, फुल ऑफ रिस्क से भरी हुई है। तो सबसे पहले आपको ये यहाँ पर सीखना पड़ेगा। जब ये आप ये वाली स्किल को यहाँ पर क्या कर लोगे, जब आप इस स्किल को डेवलप कर लोगे कि भाई हाँ कि जो ट्रेडिंग हमारी रिस्क से भरी हुई है, तो जो एक मार्केट आपको एक इंफॉर्मेशन देता है, जैसे आपको ट्रेड डालने वाले हो, आपको पता है कि मेरा इस ट्रेड पे 4 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस है, ठीक है, तो वो एक इंफॉर्मेशन है मार्केट ने दे दी है। अगर अब आपको पता है कि मेरे का 4 पॉइंट का स्टॉप लॉस है, ये मेरे को आ, मैं इस पाथ से नहीं हटूंगा, और आपको जो मार्केट ने इंफॉर्मेशन दे दी और आपके सामने अब जो भी है पॉसिबिलिटीज हैं वो अब आपके सामने है, तो ये आपकी जो, आ, जो अवॉइड करने की क्षमता है, आप जैसे बोलोगे भाई जो डिसिप्लिन रहने की जो क्षमता है उसको बढ़ाएगा और आप ऑटोमेटिकली डिसिप्लिन्ड होते चले जाओगे। जो हमने पीछे पढ़ा था ना फाइनेंशियल पेन, इमोशनल पेन, उनसे आप आ, हटते चले जाओगे। तो इसलिए सबसे बात जरूरी है कि पहले आप एक्सेप्ट करना सीखोगे भाई ट्रेडिंग में रिस्क है, फिर आपको मार्केट ऑटो में ही इंफॉर्मेशन देना प्रोवाइड कर देगा कि भाई इस ट्रेड पर हमारी ऐसे ऐसे फलाना फलाना यहां पर पॉसिबिलिटीज बन रही हैं। दोस्तों दोस्तों मार्केट में बहुत सारे एरर्स होते हैं। अब दोस्तों एरर क्या है वो मैं आपको बताता हूँ जो आप डे टू डे लाइफ में फेस करते हो। जैसे मान लो आपने कोई ट्रेड ली, आपने भाई 4 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा दिया और 10 पॉइंट का यहाँ पर आपने टारगेट लगा दिया, मार्केट ऊपर जाएगा, मार्केट ऊपर जाएगा, कभी कभी मार्केट जहां से आपने ट्रेड लिया उसके ऊपर गया, आपको थोड़ा प्रॉफिट हुआ, उसके बाद मार्केट नीचे आ जाता है और शायद आपका स्टॉप लॉस भी हिट करके आपका टारगेट हिट कर दे। और ऐसे बहुत से कांड ऐसे होते हैं, जैसे मान लीजिए बिल्कुल आप, आपने 4 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाया और 9 पॉइंट्स का टारगेट लगाया, तो मार्केट बिल्कुल 8 पॉइंट तक जाके फिर टर्न हो जाए, ठीक है, और फिर शायद आपके स्टॉप लॉस के पास आके फिर आपके टारगेट हिट कर दे। तो मतलब ऐसे बहुत सारे ऑटो जनरेटेड एरर्स आपको मार्केट में मिलेंगे। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि मार्केट ये आपके लिए ही स्पेशल क्रिएट करता है या कुछ अलग चीज है? दोस्तों आपको ही पता है कि ये मार्केट जनरेटेड और एरर्स नहीं होते, क्योंकि मार्केट तो हमारा न्यूट्रल है, वो हमेशा से ही न्यूट्रल रहता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पे जो साइकोलॉजी है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि जब आ, आ, क्योंकि ये ऐसे वॉलेटाइल मूव्स आपको क्या कर देते हैं, अफ्रेड कर देते हैं, जिससे एक ट्रेडर घबरा जाता है। तो हमने पहले ही बता दिया, अगर आप डिसिप्लिन्ड हैं, अगर आपको पता है कि मार्केट में ऐसे जो रिस्क वाले फैक्टर्स हैं वो हमेशा इन्वॉल्व रहते हैं, तो शायद आपका जो ये डर है कि यार मेरे को तो पहले सात पॉइंट का प्रॉफिट हो रहा था, अब तो मेरे को दो पॉइंट का प्रॉफिट ही हो रहा है, जो ये सारे कॉल आउट्स होते हैं वो क्या हो जाते हैं, ड्रॉप हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए जरूरी है कि आपको यहाँ पर मेंटली थोड़ा सा यहाँ पर स्ट्रांग होना पड़ेगा, क्योंकि अगर जैसे आपने ट्रेड ली, आपकी छह पॉइंट का प्रॉफिट हुआ और फिर मार्केट नीचे आने लग गया, फिर आपको चार पॉइंट का प्रॉफिट हो रहा, तो आप यहाँ पर चार पॉइंट के प्रॉफिट को बुक कर लोगे, ठीक है। तो आपको तो लगेगा मैंने चार पॉइंट का प्रॉफिट बुक कर लिया, बट जो आपका जो मेंटल यहाँ पर साइकोलॉजी है वो बिल्कुल धीरे धीरे खराब होने लग जाएगी, वो आपको कभी बड़ा प्रॉफिट नहीं करने देंगे। और इन्हीं को बोला जाता है faulty trading attitude and prospective, ठीक है। तो इसलिए यहां पर आपको अपने ऊपर ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस हमेशा से यहां पर रखना पड़ेगा दोस्तों। दोस्तों जो एक सबसे ज्यादा यहां पर जो एक प्रो ट्रेडर और एक नॉर्मल ट्रेडर्स में जो डिफरेंस आता है वो आता है दोस्तों मेंटल एटीट्यूड का। यहां पर आ, जो हमारे प्रो ट्रेडर्स होते हैं वो कभी भी इन चीजों से, ऐसी ट्रेड से अफ्रेड नहीं करते हैं। उनका वो मार्केट में है, उनको पता है मेरा इतना रिस्क है और वो कभी इन चीजों से घबराते नहीं है। बट जो मोस्ट ऑफ ट्रेडर हैं, अबाउट 95% जो ट्रेडर है वो घबरा जाते हैं और फिर ऐसे एरर करते हैं। और उनके साथ क्या होता है, क्योंकि जब वो देखते हैं कि पहले मुझे 6 पॉइंट्स का प्रॉफिट हो रहा था, अब मुझे 3 पॉइंट्स का प्रॉफिट हो रहा है, तो उनके दिमाग में छवि बन जाती है कि मुझे 3 पॉइंट्स का लॉस हो रहा है, जिससे क्या है जो उनकी मनी है वो एवोपरेट हो रही है उनकी आंखों के सामने से। तो जो एक एटीट्यूड होता है टुवर्ड ट्रेडिंग वो उन, वो लेके चलते हैं, एक डर टाइप, अपने दिल के अंदर एक डर टाइप लेके चलते हैं, वो आपको सबसे पहले यहां पर निकालना पड़ेगा, तभी एक आप एक अच्छे ट्रेडर यहां पर बन सकते हैं। वरना आप कितना भी कोर्स कर लेना, कुछ भी कर लेना, आप यहां पर एक अच्छा ट्रेडर कभी नहीं बन पाएंगे दोस्तों। दोस्तों मार्केट में बहुत सारे लोग ऐसे बोलते हैं कि भाई मार्केट में डरना जरूरी है। बहुत सारों के मुंह से आपने सुना होगा कि भाई बहुत ज्यादा जरूरी है कि मार्केट में आपको डर लगे, ठीक है दोस्तों। अगर आपको मार्केट में ऐसा डर लगने लग जाए कि भाई शायद मैं गलत हूं, शायद ये ट्रेड लिया है, शायद मैं, अगर आ, आपको उस ट्रेड पे डर लगे, तो तब क्या होगा, जो आपके जो रॉन्ग होने के चांस है वो ज्यादा बढ़ जाएंगे। क्योंकि जो मार्केट, आपने जो मार्केट से इंफॉर्मेशन ली है, मतलब जो भी आपने एनालिसिस किया है, वो क्या होगा, जो आपका फियर है वो उसके ऊपर हावी हो जाएगा, जिससे क्या होगा, जो आपके जो रॉन्ग होने के चांस है वो क्या हो जाएंगे दोस्तों, बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों जब भी आप यहां पर फियरफुल रहेंगे तो जो आपको पॉसिबिलिटीज मिलेंगी, मान लो कोई अच्छे वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हो रहा है, ब्रेकडाउन हो रहा है, आप उन पे यहां पर अमल नहीं कर पाएंगे और उन पे आप ठीक से एक्ट नहीं कर पाएंगे। दोस्तों यहां पर जब भी आपको कभी डर लगे तो मान लो फिजिकली डरे हुए हैं तो उससे क्या होगा दोस्तों, आप दौड़ नहीं पाएंगे, चल नहीं पाएंगे। बट दोस्तों जब भी आपको मैं, आपका मेंटली आपको डर लगा हुआ है, आपका दिमाग डर हुआ है, तो जो आपका जो अटेंशन कर, फोकस ऑफ अटेंशन है, जो आपका आ, किसी भी चीज को अटेंड करने की जो क्षमता है वो बहुत ज्यादा कम हो जाएगी। इसलिए यहां पर आपको डरना तो है ही नहीं मार्केट में, ठीक है ना, क्योंकि जो अगर आप डर गए तो जो मार्केट में अवेलेबल पॉसिबिलिटीज हैं और जो अवेलेबल इंफॉर्मेशन है वो आपके लिए क्या हो जाएंगे दोस्तों, ब्लॉक्ड हो जाएंगी। तो आपको क्या करना है, ये डर को मार्केट से पहले आपको निकालना, सबसे बड़ी बात, ठीक है ना। आपको यहाँ पर आ, देखो अभी यूक्रेन और रशिया का वॉर चल रहा है, लोग तरह तरह की बात कर रहे हैं, लोग मार्केट में डर फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, बट जो एक्चुअल में असली ट्रेडर होगा वो इंफॉर्मेशन पे काम कर रहा होगा, वो बिल्कुल इन फालतू चीजों को यहाँ पर नहीं यहाँ पर देख रहा होगा, ठीक है। क्योंकि अगर आप डर गए तो यहाँ पर जो आप सोच रहे हो, ठीक है, और उस पर आप क्या नहीं कर पाओगे, एक्ट नहीं कर पाओगे दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर हमारा बिलीफ, एटीट्यूड और परसेप्शन, ये क्या है, हमारे फंडामेंटल हैं ट्रेडिंग के। ये तो चीजें आपको आनी ही चाहिए। अगर आपको टेनिस खेलना है तो टेनिस को सर्व कैसे करना है वो आना चाहिए, और अगर आपको गोल्फ खेलना है तो गोल्फ स्टिक को कैसे स्विंग करना है वो भी यहाँ पर आना चाहिए, क्योंकि ये भी इनके क्या हैं, फंडामेंटल्स हैं। तो यहाँ पर अब जो एक समझने वाली और सोचने वाली बात यहाँ पर ये है, अगर आपको ये नहीं आएंगे, अगर आपको फंडामेंटली आपके वीक है तो आप यहाँ पर आगे नहीं बढ़ पाएंगे दोस्तों। दोस्तों अभी हमारे ऑथर बताते हैं कि जब इन्होंने पहली बार यहाँ पर आ, गोल्फ खेला था, ठीक है ना, तो यहाँ पर इन्होंने आ, पहली बार खेलते हुए भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, जबकि इनको गोल्फ के बारे में कुछ इतना नॉलेज भी नहीं था, फिर भी उन्होंने 120 यहाँ पर पॉइंट्स इकट्ठे किए थे 18 हॉल में। तो दोस्तों यहाँ पर जैसा ये बोल रहे हैं कि मैं पहली बार गोल्फ खेलते हुए इतना अच्छा परफॉर्मेंस किया, तो अगर और अच्छा परफॉर्म करना है तो इनको अच्छी टेक्निक्स यहाँ पर सीखनी पड़ेंगी। तो दोस्तों यही हमारा मार्केट के साथ में है। तो ये पूछ रहे हैं अब कौन सी ऐसी टेक्निक्स हैं जो यहाँ पे हमको इम्प्रूव कर सकती हैं। दोस्तों यहाँ पर अनगिनत लाखों लोग यहाँ पर मार्केट में ट्रेड करने आते हैं, ठीक है ना। तो अभी सबसे पहले जो हमने मार्केट इंफॉर्मेशन, दोस्तों जो हम यहाँ पर बार बार मार्केट इंफॉर्मेशन बोल रहे हैं वो बोल रहे हैं दोस्तों हम अपना एनालिसिस। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो भी आपका एटीट्यूड है, ठीक है, और जो आपका बिलीफ है मार्केट पे हमेशा होना ही होना चाहिए। जो आपने एनालिसिस किया है उस पर अपना आपका बिलीफ रखना जरूरी है, और एटीट्यूड आप उस पर कैसे एक्ट कर रहे हैं वो बहुत ज्यादा जरूरी है। और यही एक टेक्निक है, बाकी कोई ज्यादा टेक्निक जो आपने टेक्निकल एनालिसिस किया उस पर आपका बिलीफ होना चाहिए, और जब आपने ट्रेड ले दी तो आपका एटीट्यूड कैसा है वही आपको यहाँ पर कंसिस्टेंट यहाँ पर एक अच्छा ट्रेडर बनाएगी, क्योंकि यही एक तरीका है, एक अच्छा तरीका लॉस को अवॉइड करने का और कंसिस्टेंट ट्रेडर बनने का दोस्तों, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको ही पता है कि मार्केट में ऐसे ऐसे बिहेवियर आपको मिल जाएंगे जो आपने कभी सोचे नहीं है, कोई लिमिट नहीं है मार्केट में मार्केट्स के बिहेवियर की। अब मैं मार्केट बिहेवियर से बोलने का मेरा तात्पर्य क्या है, आप ये समझिए, क्योंकि मार्केट क्या है बहुत वेरिएबल है, कभी कभी भी कुछ भी किसी भी पॉइंट में कुछ भी हो सकता है। तो आप मुझे ये बताइए कि आप हर एक पॉइंट के लिए तैयारी कर सकते हो क्या? कोई दुनिया में ऐसा आदमी है, ट्रेडर है, जो मार्केट के हर एक पॉइंट के लिए तैयारी कर सके, एनालिसिस कर सके, या कोई ट्रेडिंग जर्नल बना सके? दोस्तों नहीं, ऐसा कोई यहाँ पर आदमी बना ही नहीं है, कोई ट्रेडर बना ही ना जो मार्केट के हर एक मूवमेंट को यहाँ पर उसके लिए कुछ ना कुछ तैयारी कर सके। तो घूम फिर के काम क्या आने वाला है दोस्तों? काम आने वाला आपका बिलीफ, आपका एटीट्यूड टुवर्ड आपकी जो आपने एनालिसिस किया है। दोस्तों यही एक तरीका है मार्केट से जंग जीतने का, क्योंकि जो मार्केट में जो सेल्फ जनरेटेड एरर्स होते हैं, सेल्फ जनरेटेड एरर मैं आपको बता ही चुका हूं पहले, मैं अभी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूं, क्योंकि <coughs> जो आप डरोगे बार बार कि आप गलत हो जाओगे या आपकी मनी लूज हो जाएगी, वो <coughs> इन चीजों से आपको यहाँ पर पार पानी पड़ेगी, तभी आपको यहाँ पर कांस्टेंट और एक अच्छा ट्रेडर आप यहाँ पर बन पाओगे दोस्तों, ठीक है। क्योंकि मार्केट एक हमारा अनसर्टेन आउटकम है, बस उसको कौन बचा सकता है? हमारा बिलीफ और हमारा जो एटीट्यूड है, जो हमने एनालिसिस किया उसके प्रति। दोस्तों आप कैसी भी तैयारी कर लेना, यहाँ पर आपका जो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस है, लैक ऑफ डिसिप्लिन है और यहाँ पर इम्प्रॉपर फोकस है, जो इससे ट्रेडिंग प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी उनको आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना क्या होगा दोस्तों, अगर यहाँ पर आपको एक अच्छा एनालिसिस अगर आपको पता है, आपने कर दिया, तो बस आपको करना क्या है, आपको उस पर अपना एटीट्यूड और यहाँ पर अपना बिलीफ उस पर रखना है। दोस्तों बहुत बार आपको यहाँ पर मार्केट ने बी ट्रेड किया होगा, मार्केट से आपने मार खाई होगी बार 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 बहुत बार, और फिर आपको हुआ होगा डिसअपॉइंटमेंट, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या होता है कि अब तब आपको लगेगा भाई मुझे मार्केट पे घंटा भरोसा नहीं है, क्योंकि बहन चो मुझे बार बार यहाँ पर लॉस हो रहा है, ठीक है। बट यहाँ पर रियलिटी ये नहीं है, आप लगोगे कि मैं, मेरे या तो मेरा एनालिसिस ही गलत है, बट एक्चुअल में क्या है, रियलिटी यही है कि क्योंकि आप अपने आप पर भरोसा ही नहीं कर रहे हो, ठीक है ना। जब तक आपको खुद पे भरोसा नहीं होगा आप मार्केट से मार खाते रहोगे बार बार। दोस्तों एज ए ट्रेडर आपके पास दो चॉइस है। अब दो दो चॉइस क्या, या तो मार्केट के हर एक वेरिएबल मूवमेंट के लिए आप यहाँ पर कोई ना कोई प्लानिंग करो, ठीक है ना, जिससे आप उस, आपका रिस्क कम हो जाएगा, ठीक है। आ, हर एक बहुत ज्यादा एनालिसिस करो कि भाई मार्केट इस पॉइंट पे ये करेगा वो करेगा, बहुत ज्यादा एनालिसिस करो। या आपके पास एक और तरीका है, वो क्या है दोस्तों, आप सीधा सीधा आप अपना अच्छे तरीके से क्या कर लो, पहले रिस्क को यहाँ पर क्या कर लो दोस्तों, एक्सेप्ट कर लो और यहाँ पर आप अपने रिस्क को रीडिफाइन कर लो, ठीक है। आपको पता लग जाएगा भाई ये मेरा रिस्क है। दो तरीके हैं दोस्तों, पहला कि आप हर एक मार्केट के हर एक मूवमेंट के लिए एनालिसिस कर लो, तैयारी कर लो, जो कि पॉसिबल नहीं है, जिससे कि आपको केवल एक अल्टीमेट, अल्टीमेट फ्रस्ट्रेशन ही मिलेगा। या आप अपनी जो ट्रेडिंग एक्टिविटीज हैं, जो आप रिस्क को कैसे एक्सेप्ट कर रहे हैं, उनको रीडिफाइन कर लो। अब दोस्तों क्या होगा, जब आप अपनी ऐसी स्टेट ऑफ माइंड में पहुंच जाओगे जिसमें आप अपने रिस्क को एक्सेप्ट कर रहे हो, ठीक है ना, तो अब आपका जो पेनफुल जो तरीके थे, जो आपको मार्केट पेल रहा था, वो यहाँ पर हट जाएंगे। जिससे क्या होगा, आप अपने मार्केट की, जो, जो आप मार्केट में हेजिटेट करते हो, जंप द गन, मतलब आप मार्केट को देखा कोई ट्रेड मिली, टक से आप उसमें ले गए, उसमें एंट्री कर ली बिना कुछ सोचे समझे, जो मार्केट में आप होप रखते हो, ठीक है, ये सब यहाँ पर आप इनको क्या कर लोगे, यहाँ पर आप निकाल दोगे, जिस जो आपकी जो इनेबिलिटी थी वो हट जाएंगी और यहाँ पर जो आपका लॉस है वो कट हो जाएगा। तो ये एक बहुत अच्छा तरीका है कि आप अपनी ट्रेडिंग एक्टिविटी को रीडिफाइन कर लो, रिस्क एक्सेप्ट कर लो कि भाई मुझे इस ट्रेड पे इतना रिस्क होने वाला है, तो यहाँ पर आपकी जो ट्रेडिंग लाइफ है बहुत ज्यादा ईजी हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर आ, ए, क्या सॉल्यूशन है आपके पास में अपने ट्रेडिंग क्या जो एटीट्यूड है उसको अच्छा बनाने के लिए कि भाई आप एक अच्छे ट्रेडर यहाँ पर बन जाओ, तो आपको क्या-क्या सीखना है। देखो सबसे पहले आप अपना जो एटीट्यूड है उसको एडजस्ट करना सीखो, सीखो और जो आप ट्रेड कर रहे हो उस पर आप बिलीव करना सीखो, ठीक है। क्योंकि, आ, जब जो भी आप ट्रेड ले रहे हो उस पर आपको थोड़ा बहुत भी क्या नहीं होना चाहिए दोस्तों, फियर नहीं होना चाहिए, ठीक है। और आप ऐसा फ्रेमवर्क यहां पर डेवलप करो जिससे जब भी आप ट्रेड करो तो आप रेकलेस ना हो। रेकलेस मतलब लापरवाह ना हो। अगर ये आपने एटीट्यूड डेवलप कर लिया तो दोस्तों या आपको अच्छा ट्रेडर बनने से कोई नहीं रोक सकता। और एक्चुअल में जो ये बुक डिजाइन करी गई है वो आपको यही तरीके सिखाएंगे इस बुक में आगे Trading In The Zone में, ताकि आप ये चीजें गलती ना करो दोस्तों। तो अभी हमारा ये जो आज का जो, जो टॉपिक है वो खत्म हो चुका है। नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर नंबर 3 को पढ़ेंगे। चलो बाय दोस्तों।